केंद्री मंतरी नितिन गटकरी ने आज ऐसे ही इंडिया द्वारा आयोजित सिल्वर चुबली कारिक्रम को संबोधित किया इस अफसर पर उन्होंने आटो मोबाइल इंडस्ट्री के भविश्य और भारत के और ध्योगिक विकास में इस शेत्र के योगदान पर चर्चा की उन्होंने साफ कहा कि इस उद्योग ने भारत सरकार को सबसे जादा GST दिया है और आने वाले समय में धाई करोर से अधिक नौकरियां देने वाला है आने वाले समय में भारत और ध्योगी के एक्सपोर्ट में आगे निकलेगा और इसके लिए सभी आटो मोबाइल उत्पादुकों का योगदान बहुत महतोपूर्ण है पर मैं जए स्टुडेंट था तो मारोती का सुजुक में विलिनी करन किया था महरत सरकार ने तो उसके खिलाब अंदुलन हुआ था तो मैं उसके एक्टिबिस्ट था तो मैं उस अंदुलन पे था कि यह क्यों हो रहा है तो उस समें सुजुक के खिलाब अंदुलन करने वालो की अटोबैल इंडस्ट्री अप्ग्रेड होना शुरू हो गया जिसमें क्वालिटी बढ़ी और चीज अच्छी बनी innovation, entrepreneurship, science, technology, research, skilled and successful practices we name it as knowledge and conversion of knowledge into wealth is the future for the country और आज भी देखिये ग्लोबल एकोनोमी में तीनों बातों की चर्चा हो रही है एक है fuel, दूसरा है food और तिसरा है fertilizer पूरे दुनिया में रशिया और उक्रेन की war के बाद जो crisis है वो तिनों बातों से लेकर है और इसलिए मैं बहुत खूश हूँ कि ARI है आप सब लोग है बहुत अच्छा research कर रहे है जहां तक यह अटोवेल इंडस्ट्री है इसने तो देश की इतनी बड़ी ताकद है कि presently इंडस्ट्री का turnover है 7.5 लैक करोर एक्सपोर्ट है 3.5 लैक करोर और GDP contribution of अटोवेल इंडस्ट्री 7.1% manufacturing GDP contribution 49% और 4.5 करोन लोगों को jobs दिया है और मेरा एक objective और मेरा विश्वास है कि इंडियन अटोवेल इंडस्ट्री मैं आज तक जो बोलता हूँ वैसे pollution बोलता है वो करता भी नहीं और कभी होता भी नहीं ऐसा अन्बो लोगों को होता है पर योगा एक से मेरा अच्छा है कि मैं जो बोलता हूँ तो हंडर परसेंट हो जाता है एक आदे बार की छुट जाये होगा तो मेरा विश्वास है कि 25 समाप्त होने के पहले है यह हमारा automobile sector world का number 1 का number 1 manufacturing automobile herb in the world होगा और हम पूरे दुनिया को export करने वाले होंगे और scrapping policy के कारण हमारे component की cost हम 30% कम करने में संभव successful होंगे हमारे startup हमारे यह है world की सबसे young talented engineering manpower हमारे पास है और हमारे यह इतना research कर रहे है startup आ रहे हैं अभी 200 लोग तो scooter बना रहे है और जो scooter बना के लाई एक बेंगलोर के company की मैंने slick model देगा इतना सुंदर बनाई उन्होंने अभी electrolyzer बना रहे हमारे इंजिनियर तो मुझे लगता है कि यहां talent की कमी नहीं है तो आने वाले समय में इस चेत्र में number one में 15 लाग करोड की industry दो जार पचीस तक यह बनेगी और कम से कम ढ़ाई से तीन करोड ने jobs create होंगे और यह industry है कि जो भारस सरकार को और राज्य सरकार को सबसे ज़्यादा GST देने वाली industry यह है जो आपको हमको revenue देते है तो मुझे लगता है कि हमारा TVS, Bajaj, Hero 50% two-wheeler export करते है और आजकल तो मैं port का मंत्री था तो मुझे मालूम है मैंने special विवस्ता की थी गाडिया खड़ी देती थी port पर, buses यह सब जा रहे South Africa में तो इधरी जाता है और अभी मुझे Suzuki, Toyota वो सभी बता रहे है अब दीरे दीरे लोग यहां से दुनिया में एक्सपोर्ट कर रहे है क्योंकि यहां की production cost कम है labor cost कम है यहां का engineering talented young अच्छी generation है जो काम कर रही है यह जो semi conductors है इसमें भी हमारे लोग अब काम करें और इसलिए आने वाले समय में जितने सुधार करेंगे अभी ड्राइवर 22,00,000 ड्राइवर की कमी है scrappage policy में अभी 20-25 यूनिट खुले है मैं तो आपको आवान करूँगा सभी आट्वेल मैनुफेक्चरर को कि आप एक आपकी policy बना कर अलग-अलग जगह पर उनिट खुलने के आपके अंसिलरी उनिट को जैसे आपके स्पेर प्राव से बर खुली है और इसमें जो अलिमिनियम, कॉपर, स्टील, रवर सस्ते में मिलेगा तो आपकी कॉस्ट कम हो जाएगी इस देश में जो इंपोर्ट हो रहा है वो कम करना और एक्सपोर्ड को बढ़ाना रोजगार को निर्मान करना ग्रोथ रेट को बढ़ाना देश के लिए वेल्थ को जोड़ना पर कैपिटा इंकम बढ़ाना और इसी से देश आत्मनिर पर बनेगा और इसलिए ये अटोबाइल इंडस्टी ये ऐसा उधरन है कि जिसने देश को काफी मजबुती दी देश के एकोनॉमी को मजबुती दी और दुनिया में हमारा नाम हो रहा है वर्ल्ड के सब ब्रैंड्स हमारे आये है एक अधर नहीं आये तो कोई प्रॉब्लम ने क्योंकि हमने कहा कि चाइना में बना कर यहां मार्केट होगा तो नहीं जमेगा ठाना है तो यहां बनाओ फिर हम आपको बेंगे मुझे लगता है कि सब लोग यहां आए और उनसे भी प्रॉड़क अच्छा बनाएंगे आप अब आपके मॉडल देखकर मैं आपको बताता हूँ कि जो जो ऐसी बड़ी बड़ी नाम ने लेता मैं किसी का गाडिया होगी अमरिका में और दुनिया में उससे अच्छी इलेक्रिक की गाड़ी हमारा महिंद्रा और टाटा बनाएगा यह मेरा विश्वास है कि हमारे यंग टैलेंटेड जो नए डिजाइनर है उतना अच्छा काम कर रहे है और इंडस्ट्री देश के लिए देश के भविश्चे के लिए सबसे अच्छी है आपका बहुत अच्छा कॉंट्रिबूशन है सोसाइटी का कॉंट्रिबूशन है और आगे भी इसी प्रकार से इंडस्ट्री बढ़ते रहेगी और भारत सरकार की ओर से हम इसको पूरा सहीयोग करेंगे इसी विश्वास के साथ आपको बधाई देती हुए मैं अपनी बात को समापत करता हूँ 22 वर्षों से प्रकाशित Mother India पत्रिका परते रहें देश-दुनिया की खबरों के लिए 22 वर्ष में आपकी लोग पुरे समाचार पत्र इंडिया दर्पन का परविए आपके इस से रहें अपने शित्र खबरें को और अधिक खबरों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल दैनिक इंडिया दर्पन को अभी सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले अवल्सके लिए अजम्सभण में, श नहीं हमओः है boaemployकिते अजित्र आप्रों केका प्राइब पर वजशन को अप्रास है झाल झाल